नमस्क्राव बच्यों, आज हम व्याकरण पढ़ेगे व्याकरण की पुस्तर कौन सी है आपकी स्पाइरल इंदी स्पाइरल निका लिए और उसमें चक्र निका लिए विराम चिन क्या समझेंगे हैं? विराम चिन लिए किसे कहते हैं? कोई बताएगा पुछी? कौन? कौन बताएगा विराम चिन लिकिसे कहते हैं? कौन से उते हैं विराम चिन? नहीं बताती है, कोई बात लिए लिए लिखते समय बात को इस पश्ट करती के लिए जिन चिन्नों का प्रियोग किया जाता है उन्हें विराम जिन कहा जाता है विराम के रूप में प्रियोग किया जाता है विराम कई प्रकार के उपने हैं और हमारे कशा के अंतरगात आते हैं मुख्य रूप से चार विराम जिन कौन-कौन से आते हैं, जिसे फूर्ण विराम, यह वाक्य की समाक्ती पर लगाया जाता है, ठीक है ना, साधारण वाक्य की समाक्ती पर लगाया जाता है, वैते दवाई बना रही हैं, बना रही हैं कि बार क्या लगाया गया है, फूर्ण विराम, अल्ख विराम किसे कहते हैं अल्प विराम जहां मद्ध में अर्टवा किसी कारण बहुत थोड़ा रुखना पड़ जाता है वहाँ पर अल्प विराम का योग किया जाता है जैसे हम कई नाम बोलते हैं ना राम, अल्प विराम, शाम, मोहज, और कमल, विद्याले जा रही है यहाँ पर हमने क्या दिया अल्प विराम का प्रियोग प्रशन सूचक चिन, प्रशन सूचक चिन हम कहा लगाते हैं जिस बागे में हम कोई प्रशन पूछते हैं किसी प्रशन का प्रियोग करते हैं तो वहाँ पर सबसे अंत में प्रश्ण चिन्द का प्रियोग किया जाता है प्रश्ण चिन्द कौन कौन से होते हैं वही वाँ प्रश्ण चिन्द होते हैं कौन क्या, कहा, कैसे, कब जिसे उधारण के रूप में एक बाक्य दिया गया इना पर तुम्हारी पुस्तक कौनसी है? तो कौनसी है के बाद क्या लगाया गया? प्रेश्न सूचक्चिन अब हमने समझा ना कि पहला हो गया फून विराम फिर हुआ आर्धु विराम उसके बाद प्रेश्न सूचक्चिन और अब हम सीखेंगे विस्मयादी सूचक्चिन विस्मयादी सूचक्चिन यानि आश्चारे जहां पर कर दोता है मनुष्य के मन में अनेक भाव आते हैं साधारन भाव आया तो हमने कौन सा लगाया? फून विराम प्रेश्न आया? प्रेश्न का भाव आया तो हमने प्रशुवाचक चिन्न लगाया अगर आया विसमे आश्चरी का भाव आया जिसमे आश्चरी के भाव में खुशी का भाव, दुख, ग्रणा ये सारे भाव आते हैं तो उसमे लास्ट में हम क्या लगाते हैं अन्द में विस्मयादी सुचक चिन्द का प्रियोग किया जाता है जैसे अरे तुम आ गए? ओ मेरे पैर में चोट लग गई है तो ये सारे बाग कि किसके उधारण है? विस्मयादी सुचक चिन्द की तो बच्चों समझने आया कि हमने आज पढ़ी है विराम चिन्द कर तम इसका अभ्यास कारे करेंगे धन्यवाद